नमस्कार मित्रों, जब भी मैं भगवान श्री कृष्ण का संभवामि युगे युगे यह वाक्य सुनता हूँ, तब मेरे और सबके मन में एक बहुत ही अलौकिक भाव उत्पन्न होता है कि स्वयं भगवान हमारी और हमारे धर्म की रक्षा के लिए पुनः अवतार लेंगे। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है, तब तब मैं स्वयं प्रकट होता हूँ। ऐसा स्वयं भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। लेकिन ये कहने के बाद भी भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को ही युद्ध करने को कहते हैं। इसलिए मेरा मानना ये है कि भगवान श्री कृष्ण आपको रास्ता ज़रूर दिखाएंगे, लेकिन कर्म तो आपको ही करना होगा। बहुत सारे लोग भगवान की राह देखते रहते हैं कि वो आएंगे, कुछ अच्छा करेंगे, धर्म की रक्षा करेंगे, अधर्म का नाश करेंगे, दुष्टों का संहार करेंगे। लेकिन भगवान श्री कृष्ण का संदेश, उनका ज्ञान, उनका अनुभव गीता के रूप में हम सब के पास में अभी भी है। तो धर्म की रक्षा और अधर्म का नाश करने के लिए और दुष्टों का संहार करने के लिए हम सबको ही आगे क्यों नहीं आना चाहिए? इसलिए मैं कहता हूँ कि हम सब योद्धा ही हैं। भगवान श्री कृष्ण ने हम सब के ऊपर यह बहुत बड़ा दायित्व दिया हुआ है। ऐसा नहीं है कि हर किसी को जाके युद्ध ही करना है, लेकिन जैसे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि केवल अपना कर्म करो, आपका जो भी काम है उस काम से अधिक से अधिक अपने देश की, हमारे राष्ट्र की, हमारे धर्म की जितनी हो सके उतनी हमें सेवा करनी है, जितना हो सके उतना हमारे धर्म को आगे ले जाना है, अधर्म का नाश करना है। समाज में हम कई बार गलत चीज़ें होते हुए देखते हैं। कितनी भी बड़ी विपदा आए, हम भारतीय हमेशा एकजुट होकर उससे सामना ज़रूर करते हैं। हम सबको एक योद्धा की तरह सोचना शुरू करना है। हम सबको भारत माता का वीर बनना है। जो दायित्व भगवान श्री कृष्ण ने हमारे कंधों पर दिया है, श्रीमद् भगवद गीता के रूप में हमें जो संदेश दिया है, जो महाज्ञान दिया है, उसे हमें आगे ले जाना है। ज़रा सोचिए, अगर हर भारतीय अर्जुन की तरह निशंक और निडर होकर अपना कर्म पूरी लगन से करे, तो आज पूरे विश्व में भारतीयों को कोई भी रोक नहीं सकता है। ये सब मेरे विचार हैं। अगर इसमें कुछ मैंने गलत कह दिया हो तो मुझे माफ़ कर देना। आपकी इस विषय पर क्या राय है मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।